आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, एक एस दिया हुआ है, ठीक है, और एस किसके इक्वल दिया हुआ है, tan inverse one by three plus tan inverse one by seven plus tan inverse one by thirteen plus ऐसे दिया हुआ है, और टेन terms तक दिया हुआ है। तो अपने को पता करना है फाइंड टेन ऑफ एस, तो टेन ऑफ एस निकालना है अपने को, ठीक है। तो चलिए इसको देख लेते हैं एक बार, पहले तो लिख लेते हैं क्या गिवन है। ये एस दिया हुआ है tan inverse one by three plus tan inverse one by seven plus tan inverse one by thirteen, ठीक है। और ऐसे ऐसे कहाँ तक जा रहा है, टेन terms तक। तो इसको सबको ऐड करना है, तो ठीक है। ये सीरीज किस तरह की बन रही है तो पहले देख लेते हैं। तो पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इसको एक बार ध्यान से देखते हैं पहले टर्म को। तो इसको लिख लेते हैं tan inverse one by three. इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं टेन इनवर्स ऑफ वन को क्या लिख सकता हूँ, टू माइनस वन, ठीक है, प्लस थ्री को क्या लिख सकता हूँ, one plus two into one, ये लिख सकता हूँ, ठीक है। इसी तरह मैं tan inverse one by seven, एक पैटर्न देखना होता है इस तरह के क्वेश्चंस में। तो tan inverse one by seven को किस तरह, वन को क्या लिख सकता हूँ मैं, वन को मैं लिख देता हूँ थ्री माइनस टू, ठीक है, अपॉन सेवन को क्या लिख सकता हूँ, one plus three into two, ठीक है। इसी तरह एक बार और देखते हैं, tan inverse one by thirteen, इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, टेन इनवर्स ऑफ वन को क्या लिख सकता हूँ, फोर माइनस थ्री, ठीक है, अपॉन वन प्लस थर्टीन को क्या लिख सकता हूँ, फोर इंटू थ्री। इसी तरह से टेन terms तक चलता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या ऑब्जर्व किया कि अगर ये tan inverse A by B है तो ठीक है, तो इसको क्या लिख सकता है, यहाँ पे हम लोग क्या लिख रहे हैं इसको, A minus B upon one plus A into B, ठीक है। इसी तरह से A minus B upon one plus A into B, ठीक है। इसी यहाँ पे क्या लिख रहे हैं हम उसको इसी तरह से लिख दिया, ठीक है। सो इसको इस तरह से, तो हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है, हमारे पास एक फॉर्मूला होता है tan inverse A minus B upon one plus A B का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है tan inverse of A minus tan inverse B, ठीक है। तो इसी यहाँ पे ये जो है इधर वाले टर्म, इसको जो ओपन किया इनको क्या लिख सकते हैं, इसको मैं लिख दे लिख सकता हूँ टेन इनवर्स ऑफ, इस फॉर्मूले का यूज करके कितना, ए, ए की वैल्यू क्या है two, tan inverse of two minus tan inverse of one. इसी तरह इसको क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ tan inverse of three minus tan inverse of two, इसको क्या लिख सकता हूँ, tan inverse of four minus tan inverse of three, ठीक है। सो अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब इसको टेन terms तक ले जाऊंगा, ठीक है। यहाँ से अपना फिर फाइनली एस क्या बन के आ गया, अपना एस हो गया ये हो गया टेन इनवर्स ऑफ, पहला टर्म क्या है? Tan inverse of two minus tan inverse of one plus दूसरा टर्म क्या है? ये है tan inverse of three minus tan inverse two plus तीसरा टर्म क्या है? ये है tan inverse of four minus tan inverse of three plus ऐसे ही टेंथ टर्म कौन सा होगा? ठीक है, ये होगा टेन इनवर्स ऑफ, ये क्या था? टू, जब फर्स्ट था जब तो फर्स्ट यहाँ पे आएगा, सेकंड टर्म के लिए टू, थर्ड टर्म के लिए थ्री, इसी तरह टेंथ टर्म के लिए इलेवन माइनस टेन, ठीक है। सो ये आ जाएगा। तो यहाँ से हम क्या देख सकते हैं, इसको सबको ऐड करेंगे तो ये देखो इसमें टेन इनवर्स टू, ये इससे ये कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, थ्री से ये कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। इसी तरह से ऐसे ऐसे कोई बीच में जो नंबर आएंगे वो कैंसिल आउट होते जाएंगे, ठीक है। सो यहाँ से हमारा क्या आएगा, जो ये ये वाला टर्म है ये अगले किससे टर्म किससे कैंसिल आउट हो रहा है, डायगोनली ये कैंसिल आउट होते जा रहे हैं, ठीक है। तो इसका ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इसी तरह से यहाँ पे कोई जो टर्म आएगा वो इससे cancel, tan inverse tan cancel out हो जाएगा, लेकिन जो ये टर्म आएगा इलेवन इससे कैंसिल आउट होगा और आगे तो टर्म है ही नहीं, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, एक तो अपने पास है टेन इनवर्स इलेवन बच गया यहाँ से, ठीक है, और दूसरा क्या बच गया, ये टेन इनवर्स वन, इसको भी कैंसिल आउट नहीं हुआ था। तो यहाँ से हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये आ गया अपना tan inverse of eleven minus tan inverse one, ठीक है, ये आ गया। अब इसको डायरेक्ट वही फॉर्मूले की मदद से क्या लिख सकते हैं, a minus b upon one plus a b, तो इसको लिख सकते हैं tan inverse of eleven minus one upon one plus eleven into one, ठीक है। और ये कितना हो गया, ये हो गया tan inverse of ten by one plus twelve, one plus eleven कितना हो गया, ट्वेल्व, ठीक है, टेन इनवर्स ट्वेल्व। तो इसको और सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं tan inverse five by six, ठीक है। और हमसे क्या पूछा, ये क्या आ गया, एस की वैल्यू आ गई, समेसन आ गया। और हमसे पूछा क्या है, फाइंड टेन टेन एस पूछा, ठीक है। तो टेन एस कितना हो जाएगा, ये टेन एस हो जाएगा tan of tan inverse five by six, ठीक है। और ये कितना हो गया, तो टेन एस की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव बाई सिक्स, ठीक है। तो यही अपना फाइनल आंसर हो जाएगा। आंसर कितना आ गया, फाइव अपॉन सिक्स। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you guys.
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।